उत्तर प्रदेश के बीजेपी अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने पूर्व मुख्यमंत्री और एसपी नेता अखिलेश यादव को एक महीने पाकिस्तान में रहने का सुझाव दिया है। स्वतंत्र देव सिंह का कहना है कि अखिलेश एक महीना पाकिस्तान में रहे और वहां के मंदिरों में पूजा पाठ करें, जिससे उनको वहां रह रहे हिंदुओं की स्थिति के बारे में पता चल पाएगा। एनआरसी और एनपीआर का विरोध करने के लिए अखिलेश यादव पर निशाना साधते हुए स्वतंत्र देव सिंह ने कहा कि एसपी के नेता को पाकिस्तान में हिंदुओं पर हो रहे अत्याचार की को समझने के लिए एक महीने तक पाकिस्तान में रहना चाहिए। तो गरीबों के खिलाफ नहीं है सीएए, तो जिस तरह से लगातार सवाल कांग्रेस और विरोधी दलों की तरफ से खड़े किए जा रहे हैं, उसी पर स्वतंत्र देव सिंह ने साफ तौर पर अखिलेश यादव को एक महीना पाकिस्तान जाकर रहने का सुझाव दिया है। अखिलेश पाक में रहकर हिंदू मंदिरों में जाकर पूजा करें, तब वहां रह रहे लोगों की, हिंदुओं की परेशानी को समझ सकेंगे। तो यूपी बीजेपी चीफ ने अखिलेश यादव पर सीधे तौर पर निशाना साधते हुए ये बात कही कि एक महीना पाकिस्तान जाकर रहें अखिलेश यादव। तो जिस तरह से सीएए को लेकर एसपी की तरफ से विरोध किया जा रहा है और पिछले दिनों हालात यूपी में देखने को मिले थे, उसी पर कटाक्ष करते हुए स्वतंत्र सिंह ने अखिलेश यादव पर निशाना साधा है।
आप जाइए पाकिस्तान में, अखिलेश जी से पूछे कि पाकिस्तान ना चले जाएं, थोड़ा होकर आ जाए और वहां मंदिर का पूजा करें एक महीना थोड़ा सा, तो एहसास हो जाएगा क्या होता है वहां पर।
तो यूपी बीजेपी चीफ ने अखिलेश यादव पर निशाना साधते हुए ये बात कही कि अखिलेश यादव को एक महीने तक पाकिस्तान में रहना चाहिए, वहां हिंदुओं पर रहे अत्याचार को वो तभी समझ सकेंगे। वहां के मंदिरों में जाकर पूजा करें, तब वहां के हालातों को समझ सकेंगे कि आखिर हिंदुओं पर किस तरह का अत्याचार वहां पर हो रहा है। तो सीएए को लेकर समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव लगातार इसके विरोध में हैं। इसी, इस कानून को देश में धर्म के आधार पर बांटने का आरोप यहां पर लगाया जा रहा है और इसी के चलते अब सीधे तौर पर स्वतंत्र देव सिंह ने अखिलेश यादव पर निशाना साधते हुए कहा कि ये सीएए के गरीबों के खिलाफ नहीं है। यूपी बीजेपी चीफ ने ये अखिलेश यादव को सुझाव दिया है कि वो एक महीने जाकर पाकिस्तान में रहें, गुजारे और वहां की चीजों को समझें।